नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी 10वीं पास हैं और आपकी उम्र 18 से ज़्यादा है तो आपके लिए एक अच्छी खबर ये है कि गृह मंत्रालय Inteligence Beuro में एक नई वैकेंसी आई हुई है, जो कि मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस और देख सकते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट मोटर ट्रांसपोर्ट में ये वैकेंसी आई हुई है। तो सीट भी अच्छी खासी है, ठीक है। तो कैसे इस फॉर्म को भरना है, पूरी डिटेल क्या है ये भी जानेंगे, तो बने रहिएगा अंत तक, ठीक है। तो क्या-क्या डिटेल दिया गया है वो भी जानेंगे और कैसे फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि देखिए लिंक जो है एक्टिवेट हो चुकी है रजिस्ट्रेशन का और लॉगिन का, तो फॉर्म कैसे भरना है ये भी जानेंगे। ऑनलाइन की शुरुआत जो है आज से ही शुरू हो चुकी है, 14 अक्टूबर 2023 से शुरू हो चुकी है और 13 नवंबर 2023 तक इस फॉर्म को आप आवेदन कर सकते हैं। तो पूरी डिटेल कहाँ पे देखने को मिल जाएगी आपको, रोजगार बिहार डॉट कॉम पे देखने को मिल जाएगा पूरा डिटेल, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पे रोजगार बिहार डॉट कॉम वेबसाइट को खोल के रखा है। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। जैसे टोटल पदों की बात करें तो 677 सीटें इसमें दी गई हैं। सैलरी आप देखेंगे अच्छी खासी सैलरी है, ठीक है। सैलरी जो है सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए 21,700 से लेकर 69,100 रुपये है। वहीं एमटीएस के लिए मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 18,000 से लेकर 56,900 रुपये है। एमटीएस का काम क्या होता है यहाँ पे मैं बता दूं। एमटीएस का काम जो होता है ऑफिशियल वर्क होता है, अलग-अलग कार्य आपको दिए जाते हैं। तो मल्टीटास्किंग का मतलब यही होता है कि एक से ज़्यादा काम आपको मिलता है ऑफिस में, ठीक है। कोई भी काम आपको करवाया जा सकता है ऑफिशियली। और यहाँ पे देखिए डेट जो है देख पा रहे होंगे 14/10/2023 से शुरू हो चुकी है, लास्ट डेट 11/10/2023 से। और यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल, ठीक है, जनरल और E W S O B C candidate को देख पा रहे होंगे यहाँ पे 500 रुपये लगने वाले हैं। और जो जितने भी महिला कैंडिडेट हैं, ठीक है, जितने भी महिला कैंडिडेट हैं उनको 450 रुपये लगेगा और S C S T candidate को भी 450 रुपये लगेंगे। यहाँ पे उम्र की बात करें तो अंतिम तिथि को यानी कि 13/11/2023 को सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए यहाँ पे 18 से 27 साल उम्र होनी चाहिए और एमटीएस के लिए 18 से 25 साल होनी चाहिए। शैक्षणिक योग्यता वही 10वीं मैट्रिक पास होना चाहिए और इसमें दो पोस्ट हैं। तो जनरल के लिए कितनी सीटें हैं, ओबीसी के लिए, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस कितनी सीटें हैं, सारा यहाँ पे बताया गया है पोस्ट वाइज। यहाँ पे सिक्योरिटी असिस्टेंट का और यहाँ पे एमटीएस का, तो देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पे देखें तो क्या-क्या आपसे परीक्षा में पूछी जाएगी, क्योंकि इसमें सिलेक्शन जो होगा परीक्षा बेस होगा। तो पहले आपका टीयर 1 एग्जामिनेशन होगा जिसमें जनरल अवेयरनेस, क्वांटिटी, एप्टीट्यूड और numerical, analytical, logical ability and reasoning से प्रश्न पूछे जाएंगे और इंग्लिश लैंग्वेज से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। यानी 100 क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जाएगा, 100 अंक इसमें दिए जाएंगे और 1/4 नेगेटिव भी इसमें दी गई है। फिर टीयर टू का बात जो है बाद में करेंगे, फिलहाल हम लोग देखते हैं कि कैसे एक इस फॉर्म को भरना है। तो अप्लाई करने के लिए देखिए यहाँ पे लिंक अप्लाई ऑनलाइन कर दिया हुआ है, डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करके डायरेक्टली वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन करनी होगी। तो टू रजिस्टर पे आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसा इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने देख सकते हैं यहाँ पे जो है वेबसाइट खुल चुकी है। खुलने के बाद यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे एप्लीकेंट का नाम है, जो आवेदक है उनका नाम यहाँ पे भरना है, ठीक है। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर भरनी है, फिर यहाँ पे कंफर्म करके मोबाइल नंबर डाल देना है। अगर अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर कुछ आपके पास है तो वो भी डालेंगे, ठीक है, नहीं है तो छोड़ देंगे। अब आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको अगला जो है पूछा जाता है, नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे डोमिसाइल डोमिसाइल स्टेट पूछा जाता है, कहाँ के आप निवासी हैं, आप अपना राज्य सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, जो भी राज्य है वो सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे जैसा ही राज्य सेलेक्ट करेंगे फिर आपको यहाँ पे सब्सिडरी ब्यूरो आपका खुल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपके राज्य के अनुसार दिखाई देगा। देखिए बिहार में बात करें तो बिहार में पटना इनका सब्सिडरी Intelligence Beuro ऑफिस है। अब यहाँ पे अगर हम दूसरे स्टेट सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूँ दिल्ली, तो दिल्ली में देखते हैं कि कहाँ कहाँ है। तो दिल्ली में भी देखिए एक ही है, हेडक्वार्टर है। अब अगर हम दूसरे स्टेट सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, और अब भरना जो है फॉर्म अपने स्टेट से ही भरना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक और सेलेक्ट कर लेता हूँ उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं तो उत्तर प्रदेश में देखिए लखनऊ है, मेरठ है, वाराणसी है। तो जो भी आपके अकॉर्डिंग अच्छा लगे, आप जिसके भी लोकेलिटी में आते हैं, जो आपके नज़दीक है, वहाँ आपको सेलेक्ट करना है। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पे देखिए बिहार कर लेता हूँ, बिहार में एक ही है तो मैं बिहार यहाँ पे कर देता हूँ। फिर यहाँ पे मैं बिहार में पटना सेलेक्ट कर देता हूँ। फिर यहाँ पे पूछता है कि क्या आप दिव्यांग है चालीस परसेंट से अधिक, तो मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। अगर आप दिव्यांग है चालीस परसेंट से अधिक तो यहाँ पे यस करेंगे। फिर यहाँ पे कैटेगरी आ जाती है, कैटेगरी अपनी सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, जो भी आपकी कैटेगरी है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे पोस्ट नेम आ जाता है, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं, सिक्योरिटी असिस्टेंट या फिर मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए या फिर दोनों के लिए। तो दोनों के लिए करना चाहते हैं तो बोथ पे क्लिक करेंगे, दोनों आपका सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये करने के बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को, डिक्लेरेशन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। और यहाँ पे ये कैप्चा को देख सकते हैं, ये जो कैप्चा आपको स्मॉल में अगर रहे तो स्मॉल में ही आपको लिखना है और कैपिटल में रहेगा तो कैपिटल में लिख कर यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको भरना है। भरने के बाद यहाँ पे रीवेरीफाई पे आपको क्लिक कर देनी है। करने के बाद देखिए आपका जो है रीवेरीफाई पे क्लिक करते हैं, जो आपने भरा है वो आपके नीचे यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको चेक बॉक्स आपको दिखाई दे रही है, चेक बॉक्स पे आपको क्लिक कर लेनी है कि आपने जो भरा है वो सही है कि नहीं। अगर सही है तो सभी में टिक कर लेना है एक एक करके। टिक करने के बाद जो है नीचे आपको देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा सबमिट, तो सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए एग्री पे आपको क्लिक कर लेनी है। जैसा ही एग्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो है यहाँ पे कहेगा कि देख लीजिए, फिर से रीवेरीफाई कर लीजिए, अगर कुछ गलती है तो उसे सुधार कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद जो है आप इसे सुधार नहीं कर पाएंगे, इसलिए यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक कर देना है।
अब देखिए आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आपको दिखा देगा, रजिस्ट्रेशन नंबर लिख कर रख सकते हैं या फिर आपके मोबाइल नंबर पे भी भेज दी जाती है और ईमेल आईडी पे भी भेज दी जाती है। तो इससे अच्छा होगा कि आप इसे सेव करके भी रख ले तो अच्छा रहेगा, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी मोबाइल नंबर पे नहीं जाती है तो दिक्कत हो सकती है। फिलहाल मैं इसे सेव कर लेता हूँ, उसके बाद इसे क्लोज कर देंगे। अब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए गो टू एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रही है ऊपर में, गो टू एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करनी है, ठीक है। गो टू एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको क्लिक कर देनी है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका फॉर्म खुल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए फॉर्म जो है आपको चार स्टेप में कंप्लीट करनी है। पहला तो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया, ठीक है। उसके बाद कम्युनिकेशन डिटेल भरनी है, उसके बाद यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल भरना होगा और लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरीफी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और पेमेंट करना है। तो डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा हम लोग देखेंगे, बने रहिएगा अंत तक। अब नीचे आते हैं तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं भरना है, सीधे नीचे आ जाना है और यहाँ पे जेंडर आपको सेलेक्ट कर लेनी है, मेल फीमेल जो भी है उसे सेलेक्ट करेंगे। फिर जन्म तिथि जो भी आपकी है उसे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जो भी जन्म तिथि आपकी है कैलेंडर के माध्यम से स्क्रॉल करके सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। पहले डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आज पूछा जाता है कि आप इंडिया के निवासी हैं, सिटीजन ऑफ इंडिया है, तो टिक कर लेंगे। और यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास जो आप जो डोमिसाइल स्टेट सेलेक्ट किए हैं उस उसके अनुसार आपके पास आवासीय प्रमाण पत्र यानी निवास प्रमाण पत्र है, तो यहाँ पे यस पे टिक कर देंगे अगर है तो, ठीक है, टिक करेंगे। और फिर यहाँ पे आ जाता है नाम वगैरह आपको दिखाता रहेगा जो आपने रजिस्ट्रेशन में भरा है। यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेनी है, शादीशुदा है या अनमेरिड, ठीक है, जो भी है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे रिलीजन सेलेक्ट करेंगे, धर्म हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी है उसे सेलेक्ट करें। फिर यहाँ पे मा, मा, पिता का नाम है, यहाँ पे माता का नाम है। और फिर इधर नीचे आते हैं तो टेस्ट सिटी आपसे पूछी जाती है। पहला देखिए टेस्ट सिटी, यहाँ पे देखिए पांच सेंटर आपसे पूछे जाएंगे। तो पहले आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, जिस स्टेट स्टेट में आप परीक्षा देना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे देखिए अब सिटी खुल जाएगा। पहले सिटी में देखिए यहाँ पे जो भी आप देना चाहें वो सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर अगर आप दूसरे राज्य में परीक्षा देना चाहते हैं तो दूसरे राज्य में भी परीक्षा दे सकते हैं। यहाँ पे कोई भी स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं दूसरा नहीं करूँगा, यहाँ पे बिहार ही कर देता हूँ, फिर दूसरा सेलेक्ट कर लूँगा। इसी प्रकार से एक एक करके आपको जो भी नज़दीक रहे उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। पांच सेंटर यहाँ पे है, पांचों सेंटर सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे आ जाता है कि आप एक्स सर्विसमैन है कि नहीं, तो हाँ या ना पे क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। फिर यहाँ पे पूछा जाता है कि क्या आप गुजरात 2002 के गुजरात दंगे के विक्टिम हैं, तो यहाँ पे यस नो कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। फिर यहाँ पे विक्टिम वगैरह है उन्नीस सौ चौरासी सिख दंगे के, तो यस नो कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। फिर यहाँ पे अगर आप स्पोर्ट पर्सन है तो यस नो कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आते हैं नीचे तो ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह अगर आपके पास है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे, ठीक है, मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे पूछा जाता है कि क्या आपको मोटर मैकेनिज्म आपके पोस्ट के अनुसार पूछा जाएगा, ठीक है। अगर एमटीएस सेलेक्ट करेंगे तो ये वाला नहीं पूछेगा। तो मैंने यहाँ पे एस एस सेलेक्ट किया है, सिक्योरिटी असिस्टेंट मोटर मोटर मैकेनिज्म वाला, तो मैंने यहाँ पे दिया गया है, तो मैं इसे यस कर लूँगा। फिर ठीक है, यहाँ पे एक्सपीरियंस वगैरह है आपके पास गाड़ी उड़ी चलाने का, तो हाँ या ना पे कर सकते हैं, मैं यहाँ पे यस कर दूँगा। फिर अगर आपके पास मोटरसाइकिल का लाइसेंस वगैरह है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। फिर मैं यहाँ पे आता हूँ तो यहाँ पे गवर्नमेंट सर्वेंट वगैरह आप हैं, सरकारी नौकरी में है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। फिर सेव एंड नेक्स्ट कर लेंगे। ठीक है, अगर आप एम टी एस सेलेक्ट करेंगे तो ये वाला ये सब नहीं पूछेगा। ठीक है, सीधे यहाँ के बाद जो है आपका ये पूछेगा, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको मैसेज मिल जाएगा कि आपका डेटा जो है सेव सक्सेसफुली सेव सेव हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे ओके बटन पे आपको क्लिक कर लेनी है। जैसे इस पर क्लिक कर लेते हैं, चलिए देखिए यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिए अब जो है आपका एड्रेस फिल करने के लिए खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना पूरा एड्रेस फिल कर लेंगे दोनों सेक्शन में, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर लेंगे। अब दोस्तों आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल पूछेगा, देख सकते हैं क्वालिफिकेशन में आपका नेम ऑफ बोर्ड दसवीं का यहाँ पे डिटेल भरना है, मैट्रिकुलेशन का डिटेल यहाँ पे दसवीं का बोर्ड भरेंगे, पासिंग पासिंग ईयर डालेंगे, पासिंग मंथ और ईयर डालेंगे, कब आपने पास किया है मैट्रिक वो डालेंगे, और स्कूल या इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पे भर देना है। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या था, तो मैट्रिक में तो आप लोग जानते ही हैं ऑल होता है। ठीक है, तो ऑल आप यहाँ पे डाल सकते हैं। क्वालिफाई है या पास है वो आपको लिखना है, तो यहाँ पे पास कर देंगे। अगर आप पास हैं तो पास करेंगे, फेल है तो फेल करेंगे। यहाँ पे आपका पूछेगा, देख सकते हैं क्या पूछ रहा है, परसेंटेज है या सीजीपीए है, तो परसेंटेज है तो परसेंटेज सेलेक्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे मार्क्स ऑब्टेनेड है, मैक्सिमम मार्क्स आपका कितना है वो डालेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, देखिए 300 डालते हैं। ठीक है, फिर यहाँ पे 500 डालते हैं मैक्सिमम मार्क्स बिहार बोर्ड के अनुसार, तो परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे देखिए अब जो है इंटरमीडिएट का डिटेल पूछ रहा है, तो इंटरमीडिएट का डिटेल भी इसी प्रकार से भर लेंगे। अगर आपके पास और कोई क्वालिफिकेशन है तो उसका डिटेल फिल कर देंगे। ठीक है, अदर डिटेल कुछ आप डालना चाहते हैं जैसे इंग्लिश लैंग्वेज वगैरह, कंप्यूटर नॉलेज वगैरह, तो ये सब अगर आपको आता है तो ये सब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे येस कर देता हूँ। ठीक है, फॉरेन लैंग्वेज वगैरह कुछ आता है तो, और उसके बाद यहाँ पे कौन सा लैंग्वेज आता है वो लैंग्वेज आपको लिख देना है। फिर यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस आपके पास कुछ है तो यस नो कर सकते हैं, मैं यहाँ पे यस कर दूंगा। अगर यस करते हैं तो क्या है, यहाँ पे ऐड रो पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे ऐड रो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, आने के बाद यहाँ पे भर देंगे, या फिर मैं इसे नो ही रहने देता हूँ। ठीक है, फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर लेंगे। जैसा ही सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, देखिए यहाँ पे फिर से आपको मैसेज मिल जाता है कि आपका डाटा जो है सक्सेसफुली सेव हो चुका है। फिर ओके बटन पे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। ठीक है, ओके बटन पे क्लिक करते हैं, करते ही देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे नीचे जो है आपका फोटोग्राफ अपलोड करने के लिए कहा जाएगा। तो फोटोग्राफ जो है आप 50 के बी से 100 के बी तक का अपलोड कर सकते हैं। सिग्नेचर भी आपका वही 50 के बी से 100 के बी तक का, और जिस स्टेट से आपने आवेदन किया है उस स्टेट का डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको, यानी कि आवासीय निवास प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे अपलोड करना है। ठीक है, अपलोड करने के बाद यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है, तो ऑनलाइन पे आपको टिक करनी है। टिक करने के बाद देखिए नीचे आते हैं तो डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन को आपको टिक कर लेना है। ठीक है, टिक करने के बाद यहाँ पे सभी को एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आते हैं और इस कैप्चा को, इस कैप्चा कोड को देखिए, इस कैप्चा कोड को जो है आपको यहाँ पे, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे भरना है।
और प्रीव्यू बटन पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू बटन पे क्लिक करते ही प्रीव्यू दिखा देगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट करेंगे और पेमेंट अपना कंप्लीट कर लेंगे। अब देख सकते हैं यहाँ पे प्रीव्यू आपको दिखा देगा, जो भी आपने भरा है टोटल का टोटल प्रीव्यू दिखा देगा। तो देख सकते हैं इस प्रकार से जो है आपको आवेदन करना था, बस एक स्टेप कंप्लीट करना है कि आपको पेमेंट करना है, ठीक है। आप सिर्फ यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करेंगे और नीचे जो कैप्चा कोड यहाँ पे भरा हुआ है आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको पेमेंट करना है। सबमिट करते ही फिर से आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन दिखाई देगी। डिक्लेरेशन पे आपको एग्री कर लेना है। एग्री करते ही आपका फॉर्म जो है यहाँ पे सबमिट हो जाता है। और पेमेंट के लिए देखिए यहाँ पे गेटवे खुल जाती है एसबीआई का। तो यहाँ पे net banking, credit card, debit card, जिससे भी आप पेमेंट करना चाहें पेमेंट करके आप अपना प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आवेदन करना था। उम्मीद करता हूँ जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, चैनल को Subscribe कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।